Season four episode six start होता है और एक फ्लैशबैक के सीन में हमें सॉल एच एच एम में काम करता हुआ दिखता है। वो सबको लेटर्स वगैरह बांट रहा होता है। थोड़ी देर बाद ऑफिस में सेलिब्रेशन शुरू हो जाता है। चक ने एक बड़ा केस जीता होता है जो विनेबल नहीं होता। उसके लिए सब तालियां वगैरह बजा रहे होते हैं, सब उसे कॉन्ग्रेचुलेशन कर रहे होते हैं। सॉल को ये सब समझ में नहीं आता तो किम उसे सब टेक्निकल सब बताती है। किम भी अब यूनिवर्सिटी में कोर्स कर रही है। अभी तक सॉल ने डिसाइड नहीं कर अभी तक सॉल ने डिसाइड नहीं किया है कि उसे लॉयर बनना है। चक जब उनके पास से जा रहा होता है तब किम उसे बहुत ही कॉन्ग्रेचुलेशन वगैरह करती है। चक किम के बारे में पूछता है और किम बोलती है कि मैं यूनिवर्सिटी में कोर्स ले रही हूँ। किम लॉयर्स के लिए इतनी रिस्पेक्ट करती है, ये देखकर फिर सॉल हमें लाइब्रेरी चेक करते हुए दिखता है, यानी कि अब वो डिसाइड करता है कि उसे भी लॉयर बनना है। किम देर रात तक काम करती है और वो सॉल के पास आती है। सॉल के पास एक लेटर पैड होता है और जिस पर सॉल और उसकी जो फर्म होने वाली है उसका लोगो क्रिएट किया हुआ है, यानी कि ये बहुत ही बड़ा सपना है सॉल का। सुबह होती है तो किम सॉल से पूछती है, क्या तुम उस साइकोलॉजिस्ट के पास जाने वाले हो? सॉल बोलता है कि मुझे नहीं लगता कि मैं उससे बात करूंगा और मेरी प्रॉब्लम वो सॉल्व कर सकेगा, ये मेरे लिए नहीं बना। ये सब वो किम को बताता है। किम भी बोलती है कि तुम्हें जो ठीक लगे वो तुम करो। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि किम श्वाइकर और क्रोकली को मिलने आई हुई होती है। वह रिच उसका स्वागत करता है। वो बोलता है कि तुमने जो क्लाइंट मुझे भेजा था उससे हम बहुत ही खुश हैं। यानी कि मेसा वर्डे का जो फ्रेंड होता है, जो इसकी ऑयल कंपनी होती है, उसे किम ने उनके पास रेफर किया था, इसलिए वो बहुत ही खुश है। फिर रिच किम से बोलता है कि मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ। किम बोलती है कि तुम्हारी बैंकिंग डिवीज़न कैसी है। वो बोलता है कि हमारे पास बैंकिंग का वर्क तो है पर ऐसे डिवीज़न वगैरह कुछ भी नहीं है। यानी कि किम और रिच अब दोनों मिलकर एक बैंकिंग डिवीज़न क्रिएट करने वाले हैं। किम ये डील उसे देने के लिए आई हुई होती है। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि Mike और Gus एक बड़ी फैसिलिटी में आए हुए होते हैं। ये एक बड़ी कंपनी की तरह होते हैं पर इसके बीच में छोटे से घर होते हैं। अब ये जो लोग हैं जो अंडरग्राउंड टनल खोदेंगे ये यहाँ रहने वाले हैं, इसलिए अब Mike Gus से बोल रहा होता है कि उसे को क्या क्या चीज़ें लगेगी, यानी कि वो उन लोगों को या इंटरटेन रख सके। वो Gus को बोलता है कि ये लोग यहाँ आएंगे रहेंगे, ये सात आठ महीने यहाँ रहने वाले हैं, इसलिए वो भाग ना सके, इसलिए हमें उन्हें इंटरटेन रखना है। वो उनके लिए बियर का इंतज़ाम, प्रोजेक्टर्स वगैरह सब करने वाले होते हैं। सॉल की एक ओल्ड लेडी होती है जो उसकी क्लाइंट होती है, वो मर चुकी होती है। उसका सन सॉल को कॉल करता है। सॉल बोलता है कि अब मैं ये काम नहीं कर सकता, मैंने सबैटिकल ली है ट्वेल्व मंथ के लिए। तो फिर वो एच एच एम को उस क्लाइंट को रेफर कर देता है। जो लेडी मरी हुई होती है ये सॉल की एडवर्टाइजमेंट में भी होती है। सैंड पाइपर केस के लिए उसने जो एडवर्टाइजमेंट क्रिएट की थी उसमें ये लेडी थी। सॉल को फिर किम का कॉल आता है और उसे होटल में वो बुलाती है। वो उसे बोलती है कि आज हम सेलिब्रेशन करने वाले हैं। सॉल बोलता है कि हमें किसको अब लूटना है। किम बोलती है कि आज हम किसी को भी नहीं लूटने वाले। किम उसे बोलती है कि श्वाइकर के साथ मिलकर वो अब बैंकिंग डिवीजन चलाने वाली है, क्योंकि मेसा वर्डे उसके पास है। मेसा वर्डे का काम बहुत ज़्यादा है तो अब उसे ज़रा वक्त मिलने लगेगा। वो उस पैसों के साथ टाइम भी स्पेंड कर सकती है। सॉल के जो प्लान्स होते हैं वो अब सब तहस नहस हो जाते हैं।
उसे Kim के साथ ही काम करना होता है। वो वहाँ से उठकर चला जाता है, एक कोने में जाता है और अपने आप को संभालता है। वापस आकर उसे बोलता है कि ये सब ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। वो Kim को खुश देखना चाहता है। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि Mike उसके डॉटर इन लॉ के यहाँ आता है। प्रीवियस एपिसोड में Mike ने सपोर्ट ग्रुप में बखेड़ा खड़ा कर दिया था, तो इसकी वजह से उसकी डॉटर इन लॉ को अब तकलीफ हो रही होती है। वो अपने हस्बैंड को याद कर कर अब बहुत ही रो रही होती है। Mike उसे बोलता है कि मैंने जो भी कहा वो सच कहा था, पर अब हमें हमारी लाइफ के साथ आगे बढ़ जाना चाहिए। नेक्स्ट सीन में सॉल एच एच एम में आता है। एच एच एम में जो डेस्क वगैरह होते हैं वो उठाए जा रहे होते हैं। फिर वो हावर्ड से पूछता है कि ये क्या हो रहा है, तो हावर्ड उसे बोलता है कि हम साइज़ छोटा कर रहे हैं एच एच एम का। चक के मरने के बाद हमारी रेपुटेशन बहुत ही ख़राब हो गई है, अब इसकी वजह से हम फाइनेंशियल लॉस में हैं, तो हम ऑफिस छोटा कर रहे हैं। सॉल बोलता है कि तुम्हें ऐसा कैसे होने दे सकते हो, तुम एक घटिया लॉयर हो पर तुम बहुत ही अच्छे सेल्समैन हो, तो जाओ और तुम्हारे क्लाइंट्स जो है वो फिर से वापस लेकर आओ। उसे मोटिवेट करता है। सॉल हावर्ड को बोलता है कि तुम्हारे पास यही है, तुमने अपनी पूरी लाइफ इसमें डेडिकेटेड कर दी है, तुम्हें जो चाहिए वो अब फिर से पालो। वहाँ से फिर सॉल चला जाता है। एक सीन में हमें दिखता है कि सॉल जो सेलफोन सेल कर रहा था स्ट्रीट्स पर, वही सेलफोन वो बहुत ज़्यादा अब बाय कर लेता है। वो अपने नेल सैलून वाले ऑफिस में रख रहा होता है, पर वहाँ की ओनर उसे बोलती है कि तुम यहाँ ये नहीं रख सकते, इससे फायर का खतरा होता है। फिर वो उसे एक सेलफोन दे देता है। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि सालामांका से मिलने Gus आया हुआ होता है। सालामांका अपने बेड पर होता है तो Gus वहाँ बैठता है और एक स्टोरी सुनाता है। वो बोलता है कि मैं जब छोटा था तो हमारे यहाँ एक पेड़ था, इस पर फल नहीं आते थे और हमारे यहाँ इतनी बारिश भी नहीं आती थी। सबने बोल दिया था कि अब इस पेड़ का कुछ भी नहीं हो सकता, इस पेड़ पर कभी भी फल नहीं आने वाले। पर मैंने हार नहीं मानी, मैंने उसकी बहुत ही केयर की और इसको इतना अच्छा बना दिया कि उस पर फल आना शुरू हो गए। मैंने किसी को भी बताया नहीं था इस पर अब फल आ रहे थे, क्योंकि किसी का भी उस पर ध्यान नहीं जाता था। मैंने जब इसके फल को टेस्ट किया तो ये बहुत ही स्वीट थे, इतना स्वीट मैंने आज तक कुछ भी नहीं खाया। फिर वो बोलता है कि एक दिन फिर कायोटी आया, उसने मेरे पेड़ से फल काट लिए, मेरे पेड़ को भी ज़रा तहस नहस कर दिया। मैं भी उसके पीछे दौड़ा और मैंने उसको इंजोर कर दिया। फिर मेरे घर के नीचे एक स्पेस था, वहाँ जाकर वो छिप गया। मैंने भी उसका वही इंतज़ार किया। रात हो गई, मुझे सब ढूंढने लगे, पर फिर भी मैंने आवाज़ नहीं की। मुझे उस कायोटी को बाहर आकर उसे मारना ही था। जब उस कायोटी को भूख लगी तो बाहर आया और मैंने उसे पकड़ लिया। मैंने उसे बहुत देर तक कैद में रखा था। इस तरह का ही बदला अब वो सालामांका से लेना चाहता है। उसे वो वेकअप करना चाहता है, उसे वो फिर से जगाना चाहता है और फिर उससे वो बदला लेने वाला होता है। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि जो शेल्टर Gus ने और Mike ने क्रिएट किया होता है वह अब लोग आ जाते हैं। अब अंडरग्राउंड टनल का काम शुरू होने वाला होता है। जब ये सब लोग आते हैं तो Mike उन्हें बोलता है कि तुम्हें जो भी चाहिए वो हम ला कर देंगे। उन्हें सब सामान वगैरह स्टॉक अप किया होता है। या वहाँ एक वर्कर होता है जिसका नाम होता है काय।
वो लड़कियों की डिमांड करता है। Mike बोलता है कि जो ठीक होगा वही तुम्हें मिलेगा। उनका जो रशियन कॉन्ट्रैक्टर होता है वो Mike से बोलता है ये फिर से नहीं होगा, ये जो मेरे लड़के हैं ये बहुत ही सिंसियर काम करते हैं, तुम इस बात का कुछ बुरा मत मान लेना। उस पर Mike सब नज़र रख रहा होता है। जो गार्ड्स होते हैं उनको बोलता है काय पर तुम हमेशा नज़र रखना, ये ट्रबल क्रिएट कर सकता है। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि सॉल स्ट्रीट के लड़कों के पास आता है। ये वही लड़के होते हैं जिन्होंने सॉल को मारा होता है प्रीवियस एपिसोड में। सॉल फिर उनके पास जाता है और उनको डील देता है। वो बोलता है कि अगर तुम मुझे नहीं मारोगे और मुझे काम करने दोगे यहाँ तो मैं तुम्हें हर रोज़ हंड्रेड डॉलर्स दे सकता हूँ। वो बोलते हैं क्यों ना हम फिर से तुम्हें मारे और तुम्हारे पैसे ले लें। सॉल बोलता है कि इससे तुम्हारा बेनिफिट नहीं होगा, अगर तुम मुझे रोज़ काम करने दोगे तो मैं हमेशा एक कंसिस्टेंट इनकम तुम्हें दे सकता हूँ। अगर तुम मुझे लूट लोगे तो मैं फिर से यह काम नहीं करने वाला और तुम्हारा प्रॉफिट सब चला जाएगा। फिर वो नहीं मानते और सॉल को फिर से लूटने वाले होते हैं। सॉल फिर वहाँ से भागता है, वो भी उसके पीछे भागते हैं। सॉल फिर उन्हें भागते भागते एक जगह लेकर आता है। वह उस जगह सॉल ने पहले ही दो आदमी लाए हुए होते हैं। ये बहुत ही बड़े बड़े आदमी होते हैं। फिर उन लड़कों को वो लटका देते हैं। वो एक स्टोर में होते हैं और उनके पास एक बहुत बड़े बड़े डंडे होते हैं। वो उन्हें घबराने के लिए स्टोर का सामान फोड़ने लगते हैं। वो बहुत ही डर जाते हैं कि और बोलते हैं कि हमें फिर से नहीं करने वाले, उसे सॉरी वगैरह बोल रहे होते हैं। सॉल फिर बोलता है कि तुम अब स्ट्रीट में वर्ड फैलाओगे कि मुझसे कोई भी नहीं जूझेगा, मुझे अब स्ट्रीट में कोई भी ट्रबल नहीं होना चाहिए। इस तरह से अब सॉल उनसे बदला ले लेता है। यही एपिसोड ख़त्म हो जाता है।